नमस्कार साथियों, मैं न्यूज़ क्लिक से अजय कुमार। पिछले दो दिनों से पत्रकारों पर हो रही हमला को लेकर के दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में एक सम्मेलन का आयोजन किया गया है। पत्रकारों पर हमला या सच बोलने वालों के खिलाफ हमला होना समय के हर दौर में होता रहा है और यह जो सच लोग बोलते हैं वही शायद दुनिया का सबसे सार्थक काम है। लेकिन कुछ गलियाँ हिंदुस्तान में ऐसी हैं, कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ से सच उभर कर सामने ही नहीं आता है। वह राज्य है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ से आए पत्रकार अवेश तिवारी ने पिछले सत्र में बहुत सारी बातें की। हम एक बार जानने की कोशिश करते हैं आखिरकार छत्तीसगढ़ के बारे में जो समाचार पत्रों में खबरें छपती हैं और जो छत्तीसगढ़ की जमीनी हकीकत है, उन दोनों में क्या अंतर है।
जी देखिए, <clears throat> छत्तीसगढ़ के बारे में जो आप समाचार छप पढ़ते हैं, आमतौर पे वहाँ नक्सली वारदातों की खबरें छपती हैं कि माओवादियों ने इतने मारे या सुरक्षा बलों ने इतने माओवादी मारे, यही खबरें छपती आई हैं। जबकि हकीकत यह है कि छत्तीसगढ़ पर्यावरण के दृष्टिकोण से बेहद समृद्ध राज्य है। छत्तीसगढ़ में जो सबसे बड़ी बात यह है कि आदिवासियों का पूरा जीवन, शेड्यूल ट्राइब्स की आबादी देश में सबसे अधिक कहीं पर है तो छत्तीसगढ़ में है। तो और तीसरी बात यह है महत्वपूर्ण कि वहाँ पे खनिज संसाधन बहुत भारी संख्या में है। तो है क्या कि एक तरफ खनिज संसाधन, दूसरी तरफ गरीबी, तो सामाजिक आर्थिक जो अंतर है, जो कहा जाए कि
नहीं नहीं आवेश जी, थोड़ा सा इसको उदाहरण के साथ, क्योंकि इतना अमूर्त बातें लोगों को समझ में नहीं आती हैं, उदाहरण के साथ अगर आप बताएं तो थोड़ा।
जी, आप उदाहरण के साथ जानना चाहते हैं तो आप खाली ये सोचिए कि एक तरफ अब विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं छत्तीसगढ़ में, और Bastar में हाल ये है, आदिवासियों का हाल ये है कि वहाँ पे बड़े पैमाने पे बड़ी संख्या में पलायन हुआ है आदिवासियों का रोजगार के, के, के लिए, वो कहीं खबर में नहीं आ रहा। छत्तीसगढ़ के भिलाई में भारी संख्या में डेंगू से मौतें हुई हैं पिछले दो महीनों के दौरान, वहाँ की अखबारों में है, लेकिन यहाँ के अखबारों में नहीं पता है लोगों को, समझ रहे हैं? तो होता क्या है कि वहाँ से छत्तीसगढ़ को लोग केवल माओवादी हवा मान लेते हैं कि वहाँ पर खाली माओवाद की घटनाएं घटती हैं। ऐसा नहीं है। छत्तीसगढ़ में अडानी लूट रहा है, छत्तीसगढ़ की पूरी खनिज संपदा को लूट रहा है, बाहर के लोग आके लूट रहे हैं।
नहीं नहीं ये आवेश जी एक बात बताइए, जो नक्सली के नाम से जो नक्सली शब्द प्रस्तुत किया जाता है, माओ माओवादी शब्द प्रस्तुत किया जाता है और छत्तीसगढ़ का पूरा मसला उसके भीतर गोल कर दिया जाता है, तो इस पे क्या कुछ
आपको एक चीज़ बताएं, देखिए बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अगर जवान मरे, सेना का जवान मरे, सुरक्षा बलों का जवान, सीआरपीएफ का जवान मरे, पुलिस का जवान मरे या माओवादी मरे, मरता अंततः गरीब आदमी, मरता आदिवासी या मरता दलित ही है। जो जवान मरता है सीआरपीएफ का, वो भी किसी घर गांव का गरीब आदमी रहता है, वो मरता है। तो दरअसल देखिए, सरकारी मशीनरी जो है वहाँ की पूरी की पूरी छत्तीसगढ़ की, एक पूरे इलाके को माओवाद के नाम पे छत्तीसगढ़ में करप्शन की एक अविरल धारा बह रही है, जबरदस्त भ्रष्टाचार हो रहा है माओवादी उन्मूलन के नाम पे। तो दरअसल जब तक ये चलता रहेगा तब तक वो करप्शन जिंदा रहेगा, जब तक ये माओवाद रहेगा तब तक ये करप्शन जिंदा रहेगा। तो आप इस बात इससे इनकार नहीं कर सकते कि वहाँ का अधिकारी, वहाँ का पूरा सिस्टम मिलकर के माओवाद को जिंदा रखने की कोशिश कर रहा है।
आपने एक बहुत महत्वपूर्ण अपने वक्तव्य में बात कही थी कि एससी और एसटी के बीच भी वहाँ पर मतभेद है और बहुत घना संघर्ष है। ये क्या कैसा संघर्ष है?
देखिए, आपको बताएं, केवल एससी एसटी के बीच ही नहीं है, शेड्यूल ट्राइब्स वहाँ के मूल निवासी हैं। जब भारत, भारत, भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था 72 वाला, जब बांग्लादेश अलग हुआ था तो बड़े पैमाने पर बांग्लादेशी से हिंदुओं को ला करके वहाँ बसाया गया Bastar में। वो बाहर के नागरिक हैं बांग्लादेशी। तो ट्राइब्स जो हैं वो कतई बर्दाश्त नहीं करते कि बाहर के नागरिक आए, तो वो बांग्लादेशियों का विरोध करते हैं वहाँ पे, शेड्यूल ट्राइब्स शेड्यूल कास्ट का विरोध करते हैं। उसके अलावा अन्य लोग जो बाहर रोजगार रोजगार की जाते तलाश में वहाँ जाते हैं, उनका विरोध होता है। मीडिया कभी नहीं लिखता वहाँ पे, इस हकीकत को मीडिया नहीं लिखता। इस नहीं लिखता इसलिए क्योंकि उसके संकट हैं अपने। प्रशासन ने, वहाँ के सिस्टम ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने मिल करके ट्राइबल्स को अपने पक्ष में रखने के लिए उनको बरगलाते हैं कि जाओ, अगर तुमको बाहर का आदमी परेशान करता है तो उसको ये कर डालो, अगर शेड्यूल, तो वो प्रश्रय देते हैं इस भेदभाव को। ये सच्चाई है और ये खबरें छपती नहीं हैं आमतौर पे।
और आपका एक एक और मंतव्य था कि अधिकारियों को लेकर के जो अखबारों के साथ वो दिक्कतें आती हैं कि अधिकारी, सरकार के अधिकारी किस तरह से परेशान करते हैं, वह कभी मतलब बनता नहीं है।
देखिए, आपको एक चीज़ बताएं, बात खाली केवल छत्तीसगढ़ की नहीं है, ये बात बिहार की भी है, छत्तीसगढ़ की भी है, उत्तर प्रदेश जैसे राज्य की भी है, उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य की भी है। छत्तीसगढ़ में मुझे नहीं लगता है कि वहाँ के प्रशासन को किसी प्रकार अखबार की खबरों से कोई दिक्कत आती है। पिछले चार छः महीनों में भ्रष्टाचार की हमने लगातार खबरें छापी। अधिक से अधिक ये होता है कि उन खबरों पर विधानसभा का बहिर्गमन हो गया, कोई बड़ी कार्रवाई हो जाए, ऐसा नहीं होता। दो महीने से भिलाई में, रायपुर में बड़ी संख्या, भिलाई में तो खास तौर से दो सौ से ज़्यादा मौतें हुई हैं डेंगू से। हमारे अखबार ने सीरीज शुरू की, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, मंत्री आज भी नहीं पहुंचा, मंत्री कल भी नहीं पहुंचा, चार दिन भी नहीं पहुंचा। तो आप यकीन करिए कि मंत्री चालीस दिन तक नहीं पहुंचा। और जब वहां पर चीफ सेक्रेटरी गया जिस दिन, तो मात्र चौंतीस किलोमीटर, चौबीस किलोमीटर की दूरी होगी रायपुर से भिलाई की, उसने हेलीकॉप्टर से तय किया। तो हाल बहुत बुरे हैं। और जो अधिकारी है वो करते क्या हैं, वो जानते हैं कि सरकार हमको कुछ नहीं करने वाली है। अब उनको सामने दिक्कत यह है कि अगर वो करप्शन करते हैं, मीडिया लिखती है तो मीडिया क्या करे, तो वो इसी तरह से अपने उनको, उनको तंग करने के टूल्स अपनाते हैं। हाँ, सरकार का समर्थन जरूर रहता है। सरकार जानती है कि अगर उनको सरकार चलाना है तो इन अधिकारियों के बदौलत ही चलाना है, इसलिए वो उनका इस्तेमाल करती है।
आपके केस के साथ लगा कि बहुत ज़्यादा प्रताड़नाएं आपको सहनी पड़ी हैं, आने जाने को लेकर के, शायद और भी सारी चीज़ें होंगी। आपको कभी लगा कि एक नागरिक के तौर पर प्रशासन आपको सहयोग दे रहा है? अगर आपको लगता है कि वो सहयोग दे रहा है तो किस तरह का सहयोग था या सहयोग ना ही था?
देखिए, मेरा एक बात बड़ा स्पष्ट तौर पे मानना है और अलग-अलग मंचों से मैं कहता रहा हूँ, जिनको ज़िंदगी में आसानी चाहिए, जिनको ये लगता है कि नहीं हमारा पुलिस कुछ नहीं करेगी, जिनको कष्ट से डर लगता है, उनको जर्नलिज्म नहीं करना चाहिए। जर्नलिज्म उनके लिए है जो कि सेना के जवान की तरह अपने मोर्चे पर डटे रहें। उसमें आपको भूख भी लगेगी, उसमें आपके जेब में पैसा भी नहीं होगा, उसमें आपका उत्पीड़न भी होगा, उसमें आपकी रेगिंग भी होगी, कभी सिस्टम रेगिंग करेगा, कभी आपका अपना अखबार रेगिंग करेगा। उन सब के बीच अगर आपको लोहा लेने का मादा है तभी आप जर्नलिज्म करिए, नहीं तो मत करिए। बहुत साफ बात है। अब आज का वक्त ऐसा है, सोशल मीडिया इतनी इतनी तगड़ी है, लोग अपने फेसबुक पर अपनी एक पोस्ट लिख देते हैं, वो अपने आप में एक बन जाती है, खबर हो जाती है। तो देखिए, ये अभिव्यक्ति के संकट तो हैं, लेकिन हम मुझे कभी व्यक्तिगत तौर पे कभी कहे कि डर लगा, डर जैसा नहीं लगा। हाँ, मैं चूंकि एक जर्नलिस्ट हूँ तो मुझे लगता है कि जर्नलिस्ट का पहला काम खबर लिखना है। एक्टिविज्म भी उसका एक हिस्सा है, लेकिन एक्टिविज्म बाद में आता है, पहले खबर लिखना है। तो इसलिए मैंने बेल के लिए अप्लाई किया और एंटिसिपेटरी बेल लिया और काम करता है। डर मुझे नहीं लगा, मेरे पास खिलाफ एफआईआर था, लगातार धमकियां मिल रही थी, फिर भी मैं छत्तीसगढ़ में गया, दोबारा काम करने गया और जा करके मैंने काम भी करना शुरू किया। उनका साहस नहीं हो सका, वो मेरे आत्मबल को जानते थे, इसलिए वो मुझ तक अप्रोच भी नहीं कर सके, नहीं तो गिरफ्तार करके जेल में डाल देते और मेरे साथ के लोगों को डाला भी। ये सच्चाई है।
अंतिम सवाल आपसे ये, एक पत्रकारिता है चकाचौंध वाले जिसको देखकर हम पत्रकार बनना चाहते हैं, जो युवा फौज है, और एक पत्रकारिता है आपकी जो छत्तीसगढ़ की गलियों में जाती है और वैसे खबरें करती है जिससे जीवन भर प्रताड़ना सहन करना पड़ता है। तो उन लोगों को जो पत्रकार बनना चाहते हैं या उम्मीद देख रहे हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
जी देखिए, पहली बात तो ये है कि पत्रकारिता का सीधा मतलब है कि मैन टू मैन कन्वर्सेशन, आम आदमी का आम आदमी से संवाद, जब पत्रकार का आम आदमी से संवाद, जब तक आप संवाद नहीं रखेंगे, आप बात नहीं करेंगे लोगों से, तो वो क्यों कर आपको आपकी बात का जवाब देगा। और दूसरी बात, एक बात हमेशा याद रखें कि जिसके लिए खबरें लिखते हैं, उस आपकी खबर लिखने से उसके जीवन में कुछ बदलाव आना चाहिए। अगर बदलाव नहीं आता तो आपका खबर लिखना बेमानी है। खबर क्या है क्या नहीं, इसका अंतर भी इसी से पता लगता है कि आपकी खबर लिखने से उसकी ज़िंदगी में थोड़ा बहुत सही कुछ न कुछ बदलना चाहिए। ये भी न बदले, उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट, एक शांति भी आती है, तो आपका खबर लिखना सार्थक है। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे अवेश तिवारी। जैसा कि उन्होंने कहा कि पत्रकारिता का मतलब होता है मैन टू मैन कन्वर्सेशन। यह तभी संभव हो सकता है जब हम समझें कि आखिरकार सच कहाँ से उत्पन्न होता है, वो किस तरह का होता है। अगर जब हम ये समझेंगे तभी हम ये कोशिश करेंगे कि हाँ, हमें मैन टू मैन कन्वर्सेशन करना चाहिए। शुक्रिया।